सेकेंड लास्ट ओवर में भाई 12 बॉलों में 22 रन चाहिए थे मुस्तफिजुर रहमान। दीपेंद्र जी से बॉल टच नहीं हुई। मेडन विकेट वहाँ पे Mustafizur clinical performance by Mustafizur Rahman. White ball cricket में तो भाई he will go down as one of the best if not the best
Bangladesh.
Indian media, Indian commentators Bangladesh की परफॉर्मेंस देख के बिल्कुल bangladesh team के फ़ैन हो चुके हैं। यहाँ आप लोगों ने देखा है कि Indian media as such other teams को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन यहाँ पे बांग्लादेश की परफॉर्मेंस को देख के इंडियन मीडिया इस तरह क्रेज़ी हो गया है कि आप लोगों ने कभी ये चीज़ नहीं देखी होगी। इंडियन मीडिया यहाँ पे कह रहा है कि बांग्लादेश जो वाइट बॉल में बहुत बहुत ज़्यादा माहिर हो चुका है, जिस तरह tanzim और shakib की जानिब से ये किया गया और ये देख के उनको बहुत बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग लगा कि किस तरह tanzim shakib ने लास्ट के ओवर्स में परफॉर्म किया। यहाँ पे जी उनकी जानिब से कहा गया है कि जो ओवर्स थे लाइक सेवन विकेट्स एट ओवर्स के अंदर अंदर इतना बड़ा ये रिकॉर्ड बनाया गया बांग्लादेश की जानिब से। tanzim shakib ने इतना बड़ा ये कारनामा सर अंजाम दिया है कि किसी की सोच है। और यहाँ पे कहा गया है कि बांग्लादेश ने सुपर्ब परफॉर्मेंस दी है, इतनी ज़्यादा सुपर्ब परफॉर्मेंस दी है कि आ, उनकी ख्वाहिश है कि आई कह रहे हैं कि वी विश कि बांग्लादेश के ये प्लेयर्स इंडियन टीम के अंदर हम ऐड कर सकते हैं तो हम इनको अपनी टीम में ऐड कर लेते। अभी मैं आप लोगों के साथ ये रिपोर्ट शेयर करती हूँ। इंडियन मीडिया क्या कह रहा है, बहुत इंटरेस्टिंग किस्म की बातें कर रहे हैं। वीडियो आप लोगों ने देखनी है आखिर तक। वीडियो देखने से पहले चैनल पे नहीं हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लास्ट में लाइक करें। सो चलते हैं, देखते हैं video.
Another day, another heartbreak for uh, Nepal fans. आज भी मैच ये ऐसा था कि जीतना चाहिए था। पहले तो आपने बहुत तगड़ी बॉलिंग कराई। एंड में जाके मैं बोलूँगा आपने 20 रन एक्स्ट्रा दे दिए। जहाँ पे लग रहा था कि बांग्लादेश शायद 80-85 रन पे सिमट सिमट जाएगी आपने 100 रन से ज्यादा पड़वा दिए एंड के ओवर्स में। वहाँ पे बांग्लादेश को भी तारीफ होती है।
हम्म हम्म।
और उसके बाद जब आप बैटिंग करने आए सेकेंड लास्ट ओवर में भाई 12 बॉलों में 22 रन चाहिए थे मुस्तफिजुर रहमान। दीपेंद्र जी से बॉल टच नहीं हुई। मेडन विकेट वहाँ पे Mustafizur clinical performance by Mustafizur Rahman.
हाँ, वो बहुत सीरियसली कमाल हो गया।
White ball cricket में तो भाई he will go down as one of the best if not the best
Bangladesh.
Clapping
Bangladesh has ever produced और फिर एंड में भी जो आए हैं आपके shakib ने जो बची कुची
कमाल कर दी
हम्म।
कसर थी वो भी खत्म कर दी दो विकेट बैक टू बैक ले ली और यहाँ पे बांग्लादेश जीत गया 21 रन से।
सीरियस,
By the way Bangladesh is now officially through to the super eight.
सारी कसर निकाल दी।
पहले भी हमें पता था कि थ्रू ही है लेकिन आज Nepal gave them a real scare.
Yes, best of luck.
Nepal ने बॉलिंग बहुत अच्छी करी nepal ने बैटिंग बहुत अच्छी करी। इस टूर्नामेंट से nepal बहुत कुछ लेके जाएगी। साउथ अफ्रीका से एक ही रन से हारे थे वहाँ तो खैर वो मैच तो वो बिल्कुल ही जीते हुए थे। आज वाले मैच में फाइट जरूर दिखाई लेकिन एंड में लक्षित Bangladesh was just too good for Nepal, specially जो मुस्तफिजुर रहमान ने उन्नीसवां ओवर डाला
Hmm yes.
हम्म।
है ना यार, बैट से बॉल टच नहीं हुई, टच हुई तो कैच आउट हो गए,
<laughs> ये बहुत ज़्यादा यार <laughs> लाइक सरप्राइजिंग किस्म की चीज़ है।
नेपाल का बिना सुशांत भी थोड़ा बहुत ना वो अफगानिस्तान वाला हाल हम देख रहे हैं पिछले दो मैचेस से कि bowlers did their job pretty well. आज भी गेंदबाजों ने बहुत अच्छा काम कर दिया। Sompal Kami, Dipendra Singh Airee with the ball, दोनों को दो दो विकेट्स मिलती हैं। रोहित पौडेल की आप बात करें, उन्हें दो विकेट। संदीप
नेपाल के प्लेयर्स ने भी
दो विकेट
लामिछाने आज भाई साहब
नो डाउट काफ़ी
ले गए।
चार ओवर एक मेडन, सत्रह रन, दो विकेट्स, उनकी बहुत अच्छी बॉलिंग वहां पर होती है।
कोशिश की है।
तो वेयर और समवेयर बस यही कि भाई नेपाल की ना बल्लेबाजी के अंदर वो मेच्योरिटी हमें नजर नहीं आ रही है। रोहित पौडेल कप्तान, यार आपका चलना बनता है, आप कप्तान हैं, इस पूरी टीम के सबसे सीनियर खिलाड़ी आप हैं। रोहित पौडेल पिछले दोनों मैचेस जहां पर बल्लेबाजों के कुछ नहीं करना था, बस थोड़ी सी सेंसिबली बल्लेबाजी करनी थी, आज वहां पर फिर आप थोड़ा सा let down कर देते हैं टीम को। आप आरिफ शेख की बात करें, पिछला मैच उनकी बल्लेबाजी अच्छी, आज कुछ उतना खास नहीं कर पाए। तो काफी हद तक यह है ना कि जो टॉप ऑर्डर है नेपाल का वही इन्हें मुकाबला हरवा रहा है, because तीन नाम इनके बड़े हैं, आरिफ शेख, कुशल भुटेल दोनों ओपनर्स और रोहित पौडेल, इन तीनों का बेहतर करना बनता था। टारगेट कितना था यार, बिल्कुल छोटा सा छोटा सा आपके लिए वहां पर एक टारगेट था।
और बीच में जब पार्टनरशिप हुई लक्षित ऊपर से देखिए विकेट सारी पांच विकेट आउट थी इनकी नेपाल की, बट बीच में पार्टनरशिप हुई, तकरीबन 50 रन की पार्टनरशिप थी माला की, माला के साथ में दीपेंद्र सिंह ऐरी की, और इन्होंने अच्छे खासे एक प्लेटफॉर्म सेट किया कि हाँ भाई यहां से शायद हम जीत जाएं, लेकिन बहुत सारी विकेट चली गई थी और उनके बाद कुछ बैटिंग आनी नहीं थी।
हाँ, फिफ्टी टू फॉर फाइव, हाँ, ट्वेंटी सिक्स फॉर फाइव, हम्म,
एक ही नाम लूंगा भाई आज तो, mustafizur रहमान, जिस तरीके से उसने बॉल कराई है, मेरे ख्याल चार ओवर में सात रन दिए हैं, चार ओवर में सात रन देकर, ये देखिए आप mustafizur रहमान चार ओवर, सॉरी, चार ओवर में हाँ सात रन और तीन विकेट, बीस डॉट बॉल।
तीन विकेट, बट इससे ऊपर tanzim भी है, tanzim जिसने ऊपर की सारे विकेटें ली, चार ओवर सात रन चार विकेटें, और यहां पर आप हम्म
बिल्कुल बिल्कुल हाँ, एक, एक चार ओवर सात रन तीन विकेट, एक चार ओवर सात रन और चार विकेट, और इन दोनों ने मिलकर आप देखिए सात विकेट्स निकाली हैं आठ ओवर में और दिए सिर्फ 14 रन।
चार विकेट, हम्म
और tanzim और mustafizur ने ये मैच जिता दिया बांग्लादेश को, बट एंड करा mustafizur ने, बिकॉज आपको पता है कि डेथ के ओवर्स कितने इंपॉर्टेंट रहते हैं।
हम्म
वहां पे उन्नीसवां ओवर जो डाला है, इवन सत्रहवां ओवर जो डाला है, तो mustafizur के ओवर बचा के रखे हुए थे यहाँ पर कप्तान ने बांग्लादेश के। और बांग्लादेश के लिए भी भाई ये देख लो आप कि हारे नहीं मैच, एक सौ छह पे ढेर हो गए, प्रेशर भी हैंडल किया और हारे नहीं, और अब super 8 में जा रहे हैं। super 8 में ऐसा लगता नहीं है लक्षित के किसी को ट्रबल कर पाएंगे, but you never know West Indies की पिचेस पे इनके पास जो पेसर स्पिनर्स हैं, स्पेशली इनकी बॉलिंग ने बड़ा तगड़ा किया। अब तो shakib को भी दो विकेट मिल गई, shakib को विकेट नहीं मिल रही थी, mustafizur अच्छा कर रहे हैं, tanzim को आज आपने देख लिया।
हाँ,
यस, super 8 में जाके अफगानिस्तान, India, ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला है, मुश्किल होगा बांग्लादेश के लिए, but you can not count them out.
आप उन्हें काउंट आउट नहीं कर सकते सुशांत भाई, लेकिन बात पता है क्या है, सेंट विंसेंट में आज का मुकाबला था, super 8 के ज्यादातर मुकाबले जो है बांग्लादेश के वो सेंट विंसेंट में खेलने वाले हैं। जो अफगानिस्तान और बांग्लादेश का मुकाबला होगा वो भी इस विकेट पर होगा। अगर इस विकेट के ऊपर नेपाल के स्पिनर्स और गेंदबाजों के सामने आप 106 पर आउट हो रहे हैं तो अफगानिस्तान के सामने तो इनको ट्रबल होने वाली है। बांग्लादेश के हम जितने भी मैचेस उठाकर देखें, बांग्लादेश की बैटिंग ने उन्हें पूरी तरह से let down किया है इस टूर्नामेंट में। बॉलिंग में तो बहुत नाम है, tanzim की हम वहां पर बात कर लें, mustafizur की बात कर लें, shakib हसन की बात कर लें, रिशाद हुसैन की बात कर लें, विद द बॉल बांग्लादेश का भी नेपाल वाला काम है कि भाई बॉलर्स हमारे लिए अच्छा परफॉर्म करके जा रहे हैं, लेकिन बात जब बल्लेबाजों पर आ रही है वहां पर आपकी बैटिंग चल ही नहीं रही है।
जब से इनके पास वो तमीम इकबाल थे ना ऊपर बल्लेबाजी के लिए, तब जब से वो गए हैं उसके बाद इनकी बैटिंग हमेशा से वो आपको अस्त व्यस्त होते नजर आई है।
शांतों का कुछ हो नहीं पा रहा है ज्यादातर।
शांतो कप्तान भी कप्तानी अच्छी कर रहे हैं बस शांतो, उसके अलावा शांतो से आप उम्मीद करते हैं।
अच्छा, एंड में अभी जैसे नेपाल के लिए मैंने बोला हार्ट ब्रेक है, ऊपर से देखिए सारी विकेट जाती रही।
हाँ,
कुशल भर्तेल चार रन, आसिफ शेख आज सत्रह रन, अनिल शाह ने आज रन नहीं बनाए, पिछले मैच में काफी अच्छा खेले थे दोनों, आसिफ शेख अनिल शाह। उसके बाद पौडेल साहब ने भी रन नहीं बनाया, हालांकि दो विकेट लिए। संदीप जोरा भी आउट हो गए। तो ये पांच विकेट जैसे मैंने बताया बहुत जल्दी चली गई। माला और दीपेंद्र सिंह एरी की वहां पे पार्टनरशिप होती है।
पिछले मैच में उन्होंने बनाया था बस।
अब लास्ट पांच ओवर में इनको बयालीस रन चाहिए थे, आठ रन पर ओवर चाहिए थे।
हम्म,
महमूदुल्लाह का ओवर आता है, माला छक्का मारता है ऑन साइड पे, बड़ा तगड़ा छक्का मारता है, उसके बाद चौका ही मारता है। उस ओवर में अच्छे खासे रन आ जाते हैं। बाकी के जो चार ओवर बचते हैं, तीन चार ओवर बचते हैं, सात रन पर ओवर चाहिए था।
हाँ,
लेकिन उसके बाद जैसे ही mustafizur रहमान ने माला को आउट किया ना, वहां पे उसके बाद इनको रन लेना मुश्किल हो गया। उसके बाद ठीक है एक छक्का भी लगा, बट ज्यादा कुछ कर नहीं पाए ये लोग। तमीम की बॉल के ऊपर छक्का लगा था, लेकिन उसके बाद अगर आप देखेंगे जिस तरीके से mustafizur रहमान ने उन्नीसवां ओवर दीपेंद्र सिंह ऐरी को डाला, उनसे बॉल टच भी नहीं हो पाई और लास्ट बॉल पे वो आउट होकर चले गए। तो मैच डेड हो गया था वहां पर, बिकॉज mustafizur रहमान ने वापस जो tanzim ने ऊपर से किया, mustafizur ने डेथ में कर दिया और clinical performance by Bangladesh. But मैं अगेन वही बोलूंगा यार, इतना मतलब मैच में एक्साइटमेंट आ गई थी बिकॉज ऑफ दीज टू, जो करा आज माला ने और दीपेंद्र सिंह ऐरी ने, लेकिन फिनिश नहीं कर पाए। यस, आप बोल सकते हैं मेच्योरिटी की कमी है, मैं बोलूंगा एक्सपीरियंस की कमी है, बिकॉज एक्सपीरियंस के साथ क्या होगा ना बड़े स्टेज के ऊपर कि मैचेस फिनिश करने आ जाएंगे।
हम्म,
अभी क्या है, हाथ पैर फूल रहे हैं। एक सौ छह का टारगेट कुछ भी नहीं था, आप अगर रन बॉल भी खेलते, सिंगल भी खेलते तो भी बन जाता, लेकिन आप वो भी नहीं खेल पाए।
बिल्कुल
ठीक है, आपने बांग्लादेश को भी आउट करा तो पिच इतनी आसान नहीं होगी बैटिंग के लिए, मगर जब आपको टारगेट पता है कि एक सौ छह का है तो ऊपर से पार्टनरशिप आनी चाहिए थी, चाहे वो भर्तेल और शेख में होती, चाहे अनिल शाह और पौडेल में होती, चाहे जोरा में होती। जब आप पांच विकेट ऊपर से फेंक देते हैं ना, उसके बाद आप जीत नहीं सकते, बड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। और वही हुआ कि माला और दीपेंद्र सिंह फिनिश नहीं कर पाए। But congratulations to Bangladesh. Bangladesh ने आज जो बॉलिंग कराई है स्पेसिफिकली, इट वाज एक्सीलेंट, और बांग्लादेश पहुंच गए जी super 8 में, मुबारक हो।
बिल्कुल शानदार
और आप ये देखो, नेपाल ने कम से कम पाकिस्तान से बेटर ही खेला cricket इस वर्ल्ड कप में। कल अगर आप देखें, पाकिस्तान ने वो मैच भी फंसा लिया था, लक्षित आयरलैंड से भी हारने वाले थे, बड़ा मर मरा के जीते आयरलैंड से भी।
फाइट दिखाई है। सही बात है, वो सही बात है, बाबर खड़े रह गए वहां पर, अगर उनका विकेट चले जाता तो वहां दिक्कत आ जाती।
बाबर खड़े रह गए एंड में आके आपके उसने शाहीन से पहले अबरार, अबरार, अबरार ने मारा और उसके बाद शाहीन ने मारा, तब जाके मैच फिनिश हुआ।
शाहीन, अबरार,
अदरवाइज आयरलैंड कल का मैच भी जीत जाती है। आयरलैंड के थोड़े रन कम रह गए, अदरवाइज आयरलैंड ने पूरा, और आप देखिए यूएसए से हार गई आपकी पाकिस्तान, India से बुरी तरीके से हार गई, मतलब इतना लो स्कोरिंग टोटल में भी नहीं जीत पाई।
पाकिस्तान,
सो पाकिस्तान से ज्यादा इंप्रेस तो मुझे नेपाल ने करा है कि कम से कम पहली बार वर्ल्ड कप खेले हैं और फाइट तो कर रहे हैं, पिछले मैच में फाइट करी है, आज के मैच में फाइट करी है, और पाकिस्तान से बहुत अच्छा तो अफगानिस्तान और बांग्लादेश।
सही बात है, नेपाल ने वो एक फाइट करके दिखाई है।
अगर आप बोलते हैं कि चार टीम्स जो सब कॉन्टिनेंट की हैं, India, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, जो ज्यादातर डोमिनेट करती है, नेपाल तो अभी आई है, देखते हैं नेपाल आगे क्या करेगी।
श्योर,
तो इन चार टीम में पाकिस्तान चौथे नंबर पे, because India has qualified for Super 8, obviously Afghanistan has qualified for Super 8 and साथ में आपके even Bangladesh has qualified for super eight.
सही बात है, बांग्लादेश।
तो इन चार Asian giants of the of the game में सिर्फ एक जो टीम नहीं बना पाई अपनी जगह super 8 में, वो है पाकिस्तान।
और मैं श्रीलंका एज वेल, वो भी नहीं बना पाए।
श्रीलंका चलो ठीक है, श्रीलंका cricket में काफी टाइम के मसले चल रहे हैं, बट ठीक है श्रीलंका भी नहीं बना पाई।
बट सुशांत एक और चीज़ है, अगर हम पूरे इस नेपाल के t20 world cup का एक राउंड अप लेके देखें कि हाँ नेपाल ने कैसा किया।
हम्म।
पहला मैच नीदरलैंड्स के सामने चले, वो मैच आप एक तरफा हार गए। श्रीलंका वाला मैच आपका बारिश के चलते धुल गया। लेकिन जिस तरह से नेपाल ने अपने पिछले दो गेम्स खेले, अगर हम इनके पूरे वर्ल्ड कप का एक राउंड अप करें तो राउंड अप के अंदर ही हमें पता चलता है कि यार आपने साउथ अफ्रीका के सा-, साथ जो मुकाबला था वो आखिरी बॉल तक लेकर गए। बांग्लादेश वाला मुकाबला याद है हम दोनों लाइव कर रहे थे, मैंने कहा था कि बांग्लादेश को ना फंसा दें, आज ऑलमोस्ट बांग्लादेश को ये ले डूबे थे, बना दिया था।
यार हम्म सेम ग्राउंड पे, हाँ नहीं मैं वही बोल रहा हूँ, देखो साउथ अफ्रीका वाला मैच इनको बहुत चुभेगा, वो मैच जीतना चाहिए था, वो मैच आप जीते हुए थे, वो मैच आपको जीतना चाहिए था, लेकिन चलो इनएक्सपीरियंस बोल सकते हैं आपकी अभी तक।
हम्म।
बांग्लादेश की टीम ने भले ही यहाँ पे स्कोर छोटा बनाया, लेकिन बांग्लादेश की टीम ने हार नहीं मानी, हारे नहीं बल्कि डटे रहे। उन्होंने पूरी तरह कोशिश की कि ये मैच को वो अपने नाम करेंगे। भले ही यहाँ पे टारगेट छोटा था, इसके बावजूद बांग्लादेश के प्लेयर्स ने, बॉलर्स ने कमाल करके दिखा दिया। आठ ओवर्स में सात विकेट्स ले डाली और इतना शानदार किस्म का खेला। और यहाँ जैसे इन्होंने कहा कि वाइट बॉल cricket में बांग्लादेश ने कमाल कर दिया है और इतना सुपर परफॉर्म किया है कि किसी की सोच नहीं थी। अब यहाँ पे बहुत से लोग नेपाल से भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतना छोटा सा स्कोर है वो जल्दी इसको कर लेंगे, ठीक है, लेकिन वो कर ना सके। और बांग्लादेश के बॉलर्स ने उनको ऐसे उनके, ठीक है, छक्के छुड़ाए कि उनको पता ही ना चला और वो इतना ज़्यादा अंडर प्रेशर हुए कि उन्हें उस प्रेशर को मेंटेन करना ना आया और बांग्लादेश ने इससे भरपूर फ़ायदा उठाया। ये वजह है कि बांग्लादेश की टीम ने ये मैच अपने नाम किया। बांग्लादेश ने बेहतरीन कॉन्फिडेंस शो किया, बेहतरीन एटीट्यूड, अग्रेसिवनेस शो की और जिसके बाद बांग्लादेश की टीम बहुत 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 अच्छे मार्जिन से ये मैच जीत चुकी है। आप लोग क्या कहेंगे? Indian media is going crazy for Bangladesh team. आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लाजमी बताएं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक और शेयर करें। अपना ख्याल रखें, अपने इस चैनल का भी मज़ीद अपडेट्स के लिए स्टे ट्यून्ड रहें। I will see you till then, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।